नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम जिग्नेश गामित है और आपका बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं SMD resistor ki value kaise pata kare हाँ उस पर दिए गए दिए गए कोड की मदद से। तो चलिए दोस्तों वीडियो को सर्व करते हैं और पता करते हैं कि कैसे दोस्तों हम कोड की मदद से उसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं। उसके लिए दोस्तों कोई भी मल्टीमीटर या फिर आ, किसी भी हम तरह का डिवाइस का यूज़ नहीं करेंगे। हम सिर्फ और सिर्फ अपने दिमाग से निकालेंगे कि कैसे हम देख कोड को देखते हैं दोस्तों कैसे पता कर सकते हैं इस रजिस्टर की वैल्यू को। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने SMD resistor की जो सिंबल है वो ड्रॉ किया है और दोस्तों यहाँ पर जो है उसकी वैल्यू भी मैंने इस बॉक्स में लिखी हुई है। तो दोस्तों अब हम कैसे पता करेंगे कि दोस्तों जो इसका वैल्यू कितना आएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर तीन डिजिट होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो फर्स्ट वाला है बॉक्स वहाँ पर तीन डिजिट का कोड लिखा हुआ है और सेकंड पर चार डिजिट का कोड लिखा हुआ है। तो दोस्तों हम इस कैसे पता करेंगे कि इसका वैल्यू कितना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अगर तीन डिजिट वाला अगर कोड होता है तो दोस्तों उसके दो जो पहले डिजिट है वो वैल्यू में सेम आएंगे, यानी कि पहले जो है ये दो डिजिट है और तीसरा मल्टीप्लायर है। इस तरह दोस्तों अगर तीन चार डिजिट है दोस्तों ये एक और दो और तीन, ये दोस्तों तीनों डिजिट है, उसके बाद ये चौथा है दोस्तों ये मल्टीप्लायर है। मल्टीप्लायर यानी दोस्तों इसको हम इस वैल्यू के साथ गुणे करेंगे, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर है वन और जीरो, ठीक है, इंटू थ्री, थ्री यानी दोस्तों एक के साथ थ्री जीरो यानी ये वन के हुआ। तो ऐसे दोस्तों हम गुणे करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर चार डिजिट है तो इसमें से तीन पहले डिजिट है वो सेम आएंगे, उसके बाद इंटू वन और फोर जीरो, ठीक है दोस्तों। इसे दोस्तों इस रजिस्टर की वैल्यू को निकाले निकालते हैं। तो देखते हैं यहाँ पर वन यानी ये हुआ दोस्तों दस दस हजार ओम्स यानी कि टेन के, इसका वैल्यू हुआ दोस्तों दस किलो ओम्स, ठीक है। इस तरह से दोस्तों इसका वैल्यू होगा वन टू थ्री और फोर, ठीक है दोस्तों। इसका जो वैल्यू निकलेगा वो होगा दोस्तों बारह सौ तीस किलो ओम्स मान लो, या फिर वन मेगा ओम्स एंड दो सौ तीस किलो ओम्स, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आर और फोर सेवन लिखा है, यानी कि दोस्तों इसका वैल्यू होगा आर का बाद में दोस्तों अगर वैल्यू आता है तो दोस्तों ये पॉइंट में लिखेगा, यानी कि आर के पहले कुछ नहीं है, इसलिए दोस्तों इसका जो वैल्यू होगा वो होगा दोस्तों zero point four seven ohms, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर ऐसे दोस्तों के लिखा हुआ है और फोर सेवन, इसका मतलब हुआ दोस्तों zero point four seven into K का मतलब हुआ थाउजेंड, यानी इसका वैल्यू निकलेगा वो दोस्तों फोर सेवन जीरो ओम्स, चार सौ सत्तर ओम्स जो उसका वैल्यू निकलेगा अगर यहाँ पर के है तो। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों दस लिखा हुआ है आर, उसके बाद जीरो, दस के आर के आगे दस है यानी ये दस ओम्स है और आगे इस तरफ जीरो है यानी कि ये जीरो की पॉइंट के बाद कुछ वैल्यू नहीं होती। देखिए दोस्तों यहाँ पर जीरो दस पॉइंट जीरो, उसके इस जो पॉइंट के बाद का जीरो है उसकी कोई वैल्यू नहीं है, यानी कि ये दस दस ओम्स है, ठीक है। इस तरफ यहाँ पे जीरो आर फोर सेवन लिखा हुआ यानी कि जीरो पॉइंट फोर सेवन ohms का ये रजिस्टर है। इस तरह से दोस्तों इसकी वैल्यू निकाली जाती है। उसके बाद दोस्तों नीचे तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है फोर के सेवन, यानी कि ये दोस्तों ये जो है उसका वैल्यू ही लिखी हुई है फोर, बीच में के है यानी पॉइंट सेवन किलो ओम्स, ठीक है। और इस तरह से दोस्तों यहाँ पर फिर से ये वही कोड है जो पहले हमने देखा एक सौ तीन, इस तरह का ही कोड है ये फोर, यानी उसके वैल्यू निकलेगी दोस्तों पहले दो डिजिट फोर सेवन, उसके बाद तीसरा मल्टीप्लायर है, ठीक है, इंटू वन यानी टेन होगा, वन यानी टेन, अगर जीरो आता है तो उसका वैल्यू वन रहेगा, ठीक है। अगर लास्ट में जीरो आता है तो इक्वल टू चार सौ सत्तर ओम्स होगा इसकी वैल्यू। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं चार सौ सत्तर आर, यहाँ पर दोस्तों ये जो है वैल्यू लिखी हुई है आर लिखा हुआ, मतलब हुआ कि दोस्तों ये फोर सेवन और जीरो ओम्स का रजिस्टर है। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों एक दूसरा one eight zero three, one eight और जीरो ये डिजिट हुए और तीसरा मल्टीप्लायर नहीं हज़ार। अगर दोस्तों जीरो लिखा हुआ है तो जीरो की कोई वैल्यू नहीं है, ये जीरो ओम्स यानी जंपर हुआ, ठीक है, यहाँ पर अवरोध नहीं है यानी जंपर हुआ।